एक बार की बात है, एक गांव में दो भाई रहते थे। बड़े भाई का नाम राम था और छोटे भाई का नाम श्याम था। राम बहुत मेहनती और दयालु था। वह हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहता था। श्याम बहुत लालची था। उसे हमेशा अपने से ज्यादा चाहिए होता था। एक दिन दोनों भाई जंगल में जा रहे थे। अचानक उन्हें एक जादू की टोकरी मिली। टोकरी में एक सुंदर चिड़िया थी। चिड़िया ने कहा, जो भी मुझे पकड़ेगा उसकी सभी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी। राम ने चिड़िया को पकड़ लिया। वह बहुत खुश हुआ। उसने सोचा कि वह अपनी इच्छाओं में से एक में अपने भाई को भी धनवान बना देगा। राम ने अपनी पहली इच्छा में एक बड़ी और सुंदर हवेली मांगी। उसकी इच्छा पूरी हो गई। राम और श्याम हवेली में रहने लगे। राम ने अपनी दूसरी इच्छा में एक बड़ी और समृद्ध फसल मांगी। उसकी इच्छा भी पूरी हो गई। राम और श्याम बहुत धनी हो गए। राम हमेशा अपने भाई की मदद करता था। वह उसे भोजन और कपड़े देता था। लेकिन श्याम हमेशा राम से नाराज रहता था। वह चाहता था कि राम की सारी संपत्ति उसकी हो। एक दिन श्याम ने राम को धोखा दिया। उसने राम को सोते हुए देखकर चिड़िया को छीन लिया और भाग गया। राम बहुत दुखी हुआ। उसने चिड़िया को वापस पाने के लिए बहुत कोशिश की, लेकिन वह असफल रहा। श्याम ने चिड़िया को अपने पास छिपाकर रखा। वह अपनी सभी इच्छाओं को पूरा करने लगा। वह बहुत धनी और शक्तिशाली हो गया। लेकिन श्याम खुश नहीं था। वह हमेशा राम से ईर्ष्या करता था। वह चाहता था कि राम भी दुखी हो। एक दिन श्याम ने राम को एक खत भेजा। उसने लिखा था, मैंने चिड़िया को ले लिया है। अब तुम कभी भी अमीर नहीं बन पाओगे। राम को खत पढ़कर बहुत दुख हुआ। उसने सोचा कि वह अब क्या करेगा। उसी रात राम को एक सपना आया। सपने में एक बुजुर्ग आदमी ने उसे बताया कि वह एक जादूगर है। वह राम की मदद कर सकता है। अगले दिन राम जादूगर के पास गया। जादूगर ने राम को एक जादू की छड़ी दी। उसने कहा, इस छड़ी से तुम चिड़िया को वापस पा सकते हो। राम ने जादू की छड़ी से चिड़िया को वापस पा लिया। वह बहुत खुश हुआ। राम ने अपनी तीसरी और अंतिम इच्छा में श्याम को सबक सिखाने का फैसला किया। उसने चिड़िया से कहा, मैं चाहता हूं कि श्याम हमेशा लालची रहे। उसे कभी भी खुशी न मिले। चिड़िया ने राम की इच्छा पूरी कर दी।
एक समय की बात है, छोटे से गांव में एक औरत और उसकी लड़की रहते थे। वह बहुत गरीब थे। वह औरत दूसरों के यहाँ जाकर काम करती और अपना और अपनी बच्ची का पेट पालती थी। वह अपनी लड़की की परवरिश सही से नहीं कर पा रही थी, इसलिए वह सेठ से कर्ज लेकर अपना चाय समोसे का स्टॉल खोलना चाहती थी। वह सेठ के पास कुछ पैसे उधार लेने जाती है। वह सेठ उसे पैसे दे देता है और कहता है, मुझे मेरे पैसे समय पर मिल जाने चाहिए। औरत कहती है, मैं आपके पैसे जल्दी ही वापस कर दूंगी। और वह पैसे लेकर अपने घर आ जाती है और अगली सुबह वह एक स्टॉल खोल लेती है।
उसके स्टॉल खोलने के बाद काफी लोग उसके स्टॉल पर आने लगते हैं, वहां दिन पर दिन भीड़ बढ़ती जाती है। जब उसकी बिक्री काफी अच्छी हो जाती है, तब वह कमाए हुए पैसों को सेठ को देने चली जाती है और सेठ का सारा पैसा चुका देती है। वह अपनी बेटी की परवरिश काफी अच्छे से करती है, उसकी लड़की अच्छे स्कूल में जाती है और वह बहुत खुश होती है।